हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो आखिरी के 30 दिन बचे हुए हैं ना अभी आपकी cgl 19 Tier-2 एग्जामिनेशन में, इसमें आप कैसे स्ट्रेटजी अपनी बना सकते हो। और आपको यहाँ पे ये भी पता है कि टीयर 3 एग्जामिनेशन भी पास में ही है। cgl Tier-2 के 15 दिन बाद ही आपका cgl टीयर 3 एग्जाम भी कंडक्ट कराया जाएगा, तो आपको उस पर भी थोड़ा बहुत ध्यान देना पड़ेगा। और cgl Tier-2 की तो आपको तैयारी अच्छे से करनी है। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको ये नहीं कहने वाला कि ये कर लो वो कर लो, मैं आपको बस ये बताऊंगा कि किस तरह से आपको प्लानिंग करनी है जिससे कि एग्जाम टाइम में आप कोई ब्लंडर ना कर जाओ। होता है क्या, हमें लगता है हमारे पास 30 दिन है, हम बहुत कुछ पढ़ लेंगे, इसमें ये कर लेंगे वो कर लेंगे, स्ट्रेटेजी बना लेते हैं कुछ इस तरीके की। पता चलता है हमने एक सेक्शन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, या तो हमने मॉक्स कम दिए, या तो हमने क्या करा, हम पेपर देने गए कुछ चैप्टर छोड़ के चले गए, जिसकी वजह से हमें अच्छा आउटपुट नहीं मिलता, या फिर हम कह सकते हैं कि एग्जाम टाइम में हम लेस कॉन्फिडेंट होते हैं। कॉन्फिडेंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक। तो मैं आपको ये चीज़ें बताऊंगा यहाँ पे कि किस तरह से आप अपना प्लान बना सकते हो। सबसे पहले तो मॉक टेस्ट का एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस तरह से एनालाइज करना है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई थी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगा, आप वो वाली वीडियो बाद में जाके देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले प्लानिंग का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, एक एक दिन इंपॉर्टेंट है आपके पास। कितने दिन बचे हुए हैं लगभग, अगर आज का दिन मैं खत्म कर दूँ तो 29 दिन ही बचे हुए हैं, अगर आपका 2 तारीख को पेपर पड़ जाता है तो आपको अब 29 दिन के अंदर आपको ये देखना है आप दिन का कितना पढ़ते हो। कुछ लोग होंगे जो दिन का 6 घंटे पढ़ रहे हैं, कुछ लोग 10 घंटे, कुछ लोग 8 घंटे, हो सकता है आप कुछ उन लोगों में से हो जो 4 घंटे ही पढ़ रहे होंगे अभी दिन का, ठीक है। तो सबसे पहला काम तो आपको ये करना है कि आपको ये जानना है कि आप दिन में कितना घंटा डिवोट कर सकते हो आने वाले 30 दिन तक। उसी हिसाब से आप अपनी स्ट्रेटेजी बनाओगे, क्योंकि एक एक घंटा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एक घंटा आपने अगर किसी गलत चीज़ पे दे दिया तो आपका परफॉर्मेंस पे उसका इफेक्ट पड़ने वाला है, राइट। तो आपने सबसे पहले देखा नंबर ऑफ आवर्स आपके पास कितने हैं, ठीक है। अभी मैं आइडियल सिचुएशन 30 मान के चल रहा हूँ, से आप दिन का 8 घंटे निकाल पा रहे हो, तो आपके पास टोटल कितने घंटे हैं, 240 घंटे हैं। ये 240 घंटे इंपॉर्टेंट हैं। अब इनमें आपको क्या क्या करना है, आपको इसमें मॉक टेस्ट भी देना है, उसका एनालिसिस भी करना है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको रिवीजन भी करनी है। किसकी, जो आप ऑलरेडी सीख चुके हो, जो एक डेढ़ साल में आपने सीखा, कि अगर आप 2-3 साल से तैयारी कर रहे हो तो आपने इतने टाइम में जो भी सीखा उन सबका रिवीजन तो आपको करना ही है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो है। उसके बाद मॉक टेस्ट भी देने हैं आपको, जिससे कि एग्जाम में प्रेशर हैंडल कर पाओ आप, और उनका एनालिसिस भी करना है। तो इन आवर्स को आपको स्प्लिट करना पड़ेगा, आपको आइडिया होना चाहिए कितने टाइम में आप रिवीजन कर पाओगे, राइट। जो फर्स्ट टाइमर्स होते हैं उनके साथ सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है टाइम मैनेजमेंट की, राइट। जो सेकंड टाइम होते हैं, कई बार क्या होता है हमारी नॉलेज सेम होती है। मैंने पिछले साल पेपर दिया तब भी मेरी नॉलेज उतनी थी, अगले साल मैं पेपर देने जा रहा हूँ तब भी मेरी नॉलेज उतनी है, मैंने कुछ नया नहीं सीखा, कुछ अलग नहीं करा, लेकिन फिर भी मैं अच्छा स्कोर कर जाता हूँ। इसके पीछे रीजन क्या होगा कि उन्हें पता है कि किस तरह से टाइम को मैनेज करना है आने वाले टाइम में, कि एग्जाम में कैसे करना है, उनका प्रेशर भी थोड़ा कम होता है। तो बहुत सारी चीज़ों पे हमें ध्यान देना है यहाँ पे। तो मैंने कहा अगर आपके पास 240 घंटे का आप टारगेट लेके चल रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कितने टाइम में आप कंप्लीट रिविजन कर पाओगे। किसकी, दो सेक्शन है हमारे पास, एक है इंग्लिश और एक है क्वांट सेक्शन।
आप में से मैं, मैं मानता हूँ मैक्सिमम लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पूरा कोर्स अब तक कंप्लीट कर लिया होगा, बस आप अब रिवीजन फेस में या फिर मॉक टेस्ट के फेस में होंगे। आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे एक आधा चैप्टर रह गया होगा तो वो भी कवर कर सकते हो आप, अभी कोई इतना बड़ा दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको टाइम देखना पड़ेगा किस चीज़ के लिए कितना टाइम आपको डिवोट करना है। रिवीजन की बात करूं, अगर क्वांट सेक्शन की बात करें तो पूरे कोर्स को अगर आप रिवाइज करना चाहते हो स्टार्टिंग से लेके एंड तक, तो इसमें आपके 30 से 40 घंटे आराम से जा सकते हैं अगर आप बिल्कुल डिटेल में करोगे। रिवीजन कैसे करनी है मैं आपको वो भी बताऊंगा, ठीक है। और आपको एक बार तो पूरी रिवीजन करनी है, मतलब जितना भी आपने आज तक पढ़ा है सारी चीज़ें एक ना एक बार तो पूरी रिवाइज करनी है, चाहे वो ईजी क्वेश्चन है चाहे वो मुश्किल क्वेश्चन है। हर एक ईजी क्वेश्चन भी रिवाइज करना है, मुश्किल क्वेश्चन भी। वो कहाँ से करोगे? जो आपने नोट्स बनाए होंगे वहाँ से, राइट। तो यहाँ पे रिवीजन जरूरी है। क्वांट सेक्शन की आप रिवीजन करोगे 30 से 40 घंटे उसमें चले जाएंगे। इंग्लिश सेक्शन की बात करें, इंग्लिश सेक्शन में रिवीजन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वोकेबलरी सेक्शन अगर आपने रिवाइज नहीं करा तो एग्जाम में याद नहीं आएगा। इसी तरह ग्रामर रूल्स, जहाँ पे आप ऐसे जो सेंटेंसेस हैं जिसमें आप बार बार गलती करते हो, तो वो वाला पार्ट आपको ग्रामर का एक बार रिवाइज करना पड़ेगा, राइट। तो वो चीज़ भी देखना। तो यहाँ पे रिवीजन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। जो 240 घंटे मैंने कहे, इनमें से आपके 30 से 40 घंटे क्वांट सेक्शन की रिवीजन में और 30 घंटे आराम से आपके इंग्लिश सेक्शन की रिवीजन में भी जा सकते हैं, अगर आपने अभी तक बहुत बार रिवीजन नहीं करी। अब रिवीजन कितनी बार करनी है, ठीक है। अब ये 30 से 40 घंटे का मैंने ये नहीं कहा कि एक बार की में आप रिवीजन करोगे। अगर आप पहली बार पेपर दे रहे हो तो आपको इतना टाइम आराम से लग जाएगा। दूसरी बार पेपर दे रहे हो, चीज़ें आप ऑलरेडी बहुत बार रिवाइज कर रहे हो, तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, कम टाइम में आप रिवीजन कर पाओगे। रिवीजन का मतलब ये है कि सारे टाइप्स आपके दिमाग में रहें और जब एग्जाम में सेम टाइप का क्वेश्चन मिले तो आपको सोचना ना पड़े इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना। अगर आपको सोचना पड़ रहा है, इसका मतलब आप एक तरह से फ्रेश तरीके से उस क्वेश्चन को करने की कोशिश कर रहे हो, जहाँ पे आप ज़्यादा टाइम ले जाओगे। यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंस किसकी है? टाइम की है। SSC का सिलेबस कोई बहुत मुश्किल सिलेबस तो है नहीं, टेंथ लेवल की मैथ्स होती है आपकी, लेकिन यहाँ पे हम जो तैयारी करते हैं पूरे साल भर कोचिंग लेते हैं, उसका मतलब ये होता है कि हम एग्जाम में कम टाइम में सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए। हमें सारी चीज़ें पता हो कि क्वेश्चन को देखते ही ये वाले क्वेश्चन बार बार आते हैं, हाँ मैंने इसकी प्रैक्टिस कर रखी है, सेम क्वेश्चन आया तो मैं झट से कर दूंगा, मुझे ज़्यादा बेसिक पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी या ज़्यादा और कुछ नहीं करना पड़ेगा, कम टाइम में मैं आंसर निकाल दूंगा। मेन तो टाइमिंग का खेला सारा का सारा, इसलिए रिवीजन जरूरी है। हर एक टाइप आपका टिप्स पे होना चाहिए जो आपने अभी तक पढ़ा है, वरना अब तक जितनी भी मेहनत करी है सारी बेकार हो जाएगी। तो मैंने कहा रिविजन हमें करनी है, एक एक बार तो कंप्लीट रिवीजन करनी है, मतलब अभी से कर सकते हो आप या फिर एक जैसे भी करना है। अभी आने वाले पंद्रह दिन के अंदर आप एक बार कंप्लीट रिवीजन, इंग्लिश की भी कंप्लीट रिवीजन आपको खत्म करनी है और क्वांट सेक्शन भी कंप्लीट रिवीजन खत्म करनी है। आपको देखना है कितना टाइम लगेगा रिवीजन में, आइडिया लगा के रखना अपने पास। एक बार कंप्लीट रिवीजन और उसके बाद जो आपको जहाँ पे इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपको थोड़ा सा, जैसे कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे क्वांट सेक्शन में जिसमें आपको बार बार टाइम लग रहा है, टाइम लग रहा है सोल्व करने में या आप नहीं कर पा रहे, तो उनके एग्जाम से पहले दो बार और रिवीजन आपको करनी है उन चीज़ों की जिसमें अटक रहे हो। ऐसे ही इंग्लिश में वोकेबलरी की से आपने पाँच हज़ार वर्ड्स याद करें, उनमें से एक डेढ़ हज़ार वर्ड्स ऐसे हो सकते हैं, एक डेढ़ हज़ार तो ज़्यादा बोल दिया, पाँच सौ वर्ड्स ऐसे मिल सकते हैं आपको जो आप बार बार भूल जाते हो, चाहे वो इडियम्स एंड फ्रेसेस की फॉर्म में हो या फिर किसी और चीज़ के फॉर्म में हो, ग्रामेटिकल रूल्स हो जो बार बार भूल जाते हो।
ठीक है, उनके एग्जाम से पहले दो बार और रिवीजन करनी है। या मॉक टेस्ट आपने पहले दिए, उसमें से कुछ नए सेंटेंसेस मिल गए, नए क्वेश्चंस मिल गए जो आपने अलग से नोट कर रखे हैं या फिर मॉक टेस्ट की सीरीज में ही सेव कर रखे हैं, उनकी दो बार कम से कम और रिवीजन करनी है। एक बार तो आप पूरी की रिवीजन करनी है, कम से कम दो बार उन चीज़ों की रिवीजन जिसमें आप बार बार अटक रहे हो। और मौका मिल गया तो ये जो मैं एक बार कह रहा हूँ कंप्लीट रिवीजन, इसे आप दो बार भी कर सकते हो, राइट। तो ये रिवीजन करना है, तो रिवीजन का टाइम इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे होता क्या है, जनरली हम मिस्टेक क्या करते हैं, आपको लगता है आपने जो सारी चीज़ें अभी तक सीखी हैं वो सारे आपके दिमाग में रहेगी, लेकिन नहीं रहेगी, आप भूल जाओगे। अब होगा क्या, आपने कुछ नया क्वेश्चन देखा, नए टाइप्स देखे। मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है जब मैं प्रिपेयर कर रहा था 2017 में, मैंने कहा ये चीज़ें मैंने पढ़ ली, उसके बाद एक नई बुक दिखी, उसमें क्या करा, उसमें मुश्किल क्वेश्चन मिल रहे हैं, मुझे लगेगा बहुत कुछ मुझे सीखने को मिलेगा, चलो इस बुक से कर लेता हूँ। मैंने कोई चैप्टर उठा लिया से टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, ठीक है, अब उस बुक में मिल गया उसके अच्छे लेवल के क्वेश्चन, ठीक है, जैसे कैट के लेवल थ्री लेवल टू के क्वेश्चन होते हैं, लेवल थ्री के क्वेश्चन होते हैं, या फिर अगर हम बात करें बहुत सारी बुक्स में बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन भी होते हैं। तो मैंने कहा चलो अच्छे लेवल के क्वेश्चन ट्राई करता हूँ मैं इस टाइम के अंदर। अब होगा क्या, लेवल अगर क्वेश्चन का अच्छा होगा तो बीस क्वेश्चन करने में ही आपको एक घंटा लग जाएगा, क्योंकि आपने कर नहीं रखे उतने अच्छे लेवल के क्वेश्चन, एक घंटा लग गया। उनमें से एग्जाम में आने के चांसेस कितने कितने क्वेश्चन के हो सकता है एक भी क्वेश्चन उनमें से ना आए, क्योंकि जो अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो हम अलग से जा रहे हैं, अलग सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। आप अगर SSC से पढ़ चुके हो किसी टीचर से, यूट्यूब से पढ़ा या पेड कोर्सेज से पढ़ा, वहाँ पे उस टीचर ने सारे करा रखे होंगे जो SSC में आते हैं क्वेश्चन, राइट। तो अगर आप कुछ एक्स्ट्रा सीख रहे हो तो उसके आने के चांसेस भी कम है, और इसे आपको करने में बीस क्वेश्चन है, एक घंटा लग गया, हो सकता है आपको कुछ क्वेश्चन में अटक गए, आप उसे बार बार करने की कोशिश कर रहे हो, वो एक क्वेश्चन ही बीस मिनट ले गया, दो घंटे आपने लगा दिए। अब क्या ये दो घंटे भी आपके काम के हैं? बीस क्वेश्चन आपने दो घंटे के अंदर कर तो लिया, क्या एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा तो आप दोबारा कर लोगे? नहीं कर पाओगे, जब तक आप इसकी अगेन दो बार रिवीजन नहीं करोगे। अगर अभी कुछ नया सीख रहे हो, दो बार रिवीजन नहीं होगी, एग्जाम में यूज नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे उनमें से क्वेश्चन। तो यहाँ पे अगर आप बीस क्वेश्चन नए उठा रहे हो तो लगभग आपके चार घंटे की तो मान के चलो कि चार घंटे आपके जाएंगे यहाँ पे। बीस क्वेश्चन मतलब अच्छे लेवल के क्वेश्चन, क्या आप चार घंटे डिवोट कर सकते हो इन चीज़ों के लिए, राइट। ऐसे ही अगर आपने हर चैप्टर के बीस बीस और बहुत बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन आपने उठा लिए तो it will take a lot of time कि आप एग्जाम से पहले हो सकता है उन्हें रिवाइज ना कर पाओ, हो सकता है उनकी इंपॉर्टेंस भी बहुत ज़्यादा ना हो। तो एग्जाम फोकस्ड रहना है आपको, ठीक है। जो भी आपने चीज़ें सीखी है उनकी मल्टीपल रिवीजन करनी है। previous year के पेपर्स आपने देख रखे हैं, cgl 2018 mains के कैसा है, cgl 2019 टीयर वन के कैसा है, chsl के पेपर कैसा है 2018 टीयर वन के, CPO 2019 हुआ था उसके पेपर कैसा है। तो उसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी करो, बहुत ज़्यादा नई चीज़ों पे, मुश्किल चीज़ों पे यहाँ पे मत जाना, ठीक है। तो क्योंकि आप सीखने में कोई बुराई नहीं है, आपने सब कुछ कवर कर चुके हो ऑलरेडी, आप तीन चार बार रिवीजन कर चुके हो, हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि हाँ मैं सब कुछ कर लूंगा, मॉक टेस्ट दे रहे हो, मॉक टेस्ट में एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी नंबर लेके आ रहे हो दो सौ में से मैथ्स में, तो आप कुछ भी सीखो नया, क्योंकि आप उतना ज़्यादा पहले ही बहुत अच्छा कर रहे हो, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर रखना है आपको, तो आप कितने भी मुश्किल क्वेश्चन लगा सकते हो, आपको प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आपके पास टाइम है। लेकिन वो लोग जो 130 पे हैं, अगर वो सोचे कि मैं बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ें कर लूंगा और मेरा स्कोर बढ़ जाएगा, नहीं, आपका 130 से घट के स्कोर 120 पे हो जाएगा अगर आपकी रिवीजन सही से नहीं हुई। क्या ये चीज़ समझ आई? तो रिवीजन के लिए टाइम आपको अभी से टाइम टेबल बनाना है कि रिवीजन में आप कितना टाइम डिवोट करोगे, आपको कितना टाइम चाहिए, हर बंदे के लिए अलग अलग हो सकता है। बाकी उसके बाद आती है मॉक टेस्ट की बारी। अब जैसे क्वांट सेक्शन की ही मॉक ले लूँ अगर मैं, तो मॉक टेस्ट होगा दो घंटे का, क्या दो घंटे में आप पूरा कर पाते हो? नहीं कर पाते, क्वेश्चन छूट जाते हैं। जनरली होता क्या है, हमें ढाई घंटे लगते हैं उस मॉक को करने में जो हमारा दो घंटे का होता है, अगर मॉक टेस्ट का लेवल थोड़ा मुश्किल बना दिया तो, क्योंकि क्वेश्चन छूटे हैं वो भी तो सोल्व करोगे, और जो छोड़े होंगे वो मुश्किल क्वेश्चन होंगे, तो वो आधा घंटा आराम से, अगर दस क्वेश्चन भी आपके छूट गए, बाद में आप उन्हें कर रहे हो मुश्किल क्वेश्चन को, तो आधा घंटा वो दस क्वेश्चन ले जाएंगे, राइट। तो ढाई घंटे में तो आपने मॉक कंप्लीट करा, उसके बाद उसका एनालिसिस करोगे, जो मुश्किल क्वेश्चन अगर कॉपी अलग से बना रखे है उसमें नोट करोगे, तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, कोई तीन घंटे में पूरा एक मॉक प्लस एनालिसिस कंप्लीट करेगा, कोई चार घंटे भी लगाएगा। तो एक मॉक को आप दो घंटे का टाइम मत मान के चलो कि मैं इसका मॉक दे रहा हूँ तो दो घंटे में खत्म होगा। टेक इट कि मुझे चार घंटे लगने वाले हैं इस मॉक को कंप्लीटली खत्म करने के लिए। समझ आई ये चीज़? तो चार घंटे एक मॉक के हैं, रिविजन भी करनी है, आप देखो कितने मॉक दे सकते हो आप, ठीक है। आपको यहाँ पे प्लानिंग करके चलनी है कि आप मैथ्स के कितने मॉक देना चाहते हो एग्जाम से पहले, कितने मॉक्स देने के लिए आप सक्षम हो। अगर आप रोज भी एक मॉक देते हो तो दिन का आठ घंटे था, चार घंटे तो आपके मैथ्स के मॉक में चले गए, तीस मॉक भी दिया आपने डेली, ठीक है। उसके बाद रिवीजन भी करनी है, इंग्लिश के मॉक भी देने हैं, राइट। तो ये भी प्रॉब्लम है कि डेली मॉक क्या आप देने के लिए रेडी हो या आपको जरूरत नहीं है डेली की, क्योंकि अभी आपको चीज़ें सीखनी में कुछ चैप्टर्स बचे हैं तो वो भी कंप्लीट करने हैं, राइट। तो मॉक उस हिसाब से आपको प्लान करना है। ऐसा जरूरी नहीं होता कि हमें पाँच सौ मॉक देके जाएं एग्जाम में या सौ मॉक देके जाएं तो भी अच्छा करेंगे। आप अगर पंद्रह मॉक भी देके जा रहे हो आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, गिवन जो आपने चीज़ें पढ़ी हैं वो अच्छे से रिवाइज करिए, previous year के क्वेश्चन आप कर चुके हो, ठीक है। देने को आप सौ भी दे लोगे तो जितना ज़्यादा मॉक दोगे आपका प्रेशर उतना ज़्यादा हैंडल कर पाओगे अच्छे तरीके से। बाकी जितना ज़्यादा दिया जाए वो अच्छा होता है, लेकिन एक इंपॉर्टेंस है, एक टाइम है कि हाँ इतने ही देने हैं, राइट। जितना आपके पास टाइम है, ठीक है, उसी हिसाब से आप मॉक्स दोगे। ये चीज़ समझ आई। ऐसे ही इंग्लिश की बात करूँ, इंग्लिश का दो घंटे का मॉक होता है, जनरली दो घंटे में खत्म हो जाता है, और उसके बाद उसके एनालिसिस में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मैक्सिमम तीस मिनट मान के चलो। इंग्लिश का मॉक देते हो आपका वो ढाई घंटे के अंदर खत्म हो जाता है, अगर आप वो सारी चीज़ें करोगे कंप्लीट। तो इस तरह से आपने प्लानिंग कर ली मॉक टेस्ट की भी और रिवीजन की भी। तो यहाँ पे शेड्यूल आप अभी से बनाओ, एक कॉपी पेन लेकर अभी से अपना शेड्यूल बनाओ। कुछ भी नई बुक नहीं हाथ लगानी, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, बिल्कुल भी आपको यहाँ पे नई बुक पे हाथ नहीं लगाना है, कोई बुक नहीं उठा के आप तैयारी मत करने लग जाना, that will only waste your time. अगर आप बहुत अच्छा स्कोर ऑलरेडी नहीं कर रहे हो, अगर एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस के आसपास हो आप कहीं मॉक्स में, या फिर परसेंटाइल आपकी नाइन्टी परसेंट से नीचे ही आ रही है या नाइन्टी परसेंट के आसपास आ रही है, नाइन्टी फाइव अबव क्रॉस नहीं कर पा रहे आप, तो नई चीज़ों को बिल्कुल भी मत छूना अभी, पुरानी चीज़ें रिवाइज करते रहो, ठीक है। साथ के साथ अपनी स्ट्रेटेजी बनाओ, आप अच्छा करते जितना आपको आता है ना, ठीक है। अगर आप अभी जितना आपको आता है आप अभी मॉक दे रहे हो, आपके एक सौ तीस, एक सौ चालीस आ रहे हैं, ठीक है, और सेम लेवल का पेपर अगर आपके एग्जाम में आए तो आप अच्छा स्कोर करोगे अगर आपने एग्जाम से पहले दो या तीन बार रिवीजन कर ली और कुछ मॉक्स और दे लिए, अपने आप आपके बीस नंबर बढ़ जाएंगे यहाँ पे, पंद्रह से बीस नंबर, ठीक। तो इंपॉर्टेंस क्या किन चीज़ों की है वो आपको यहाँ पे समझनी जरूरी है, इसलिए बार बार एक चीज़ को कह रहा हूँ मैं कि समझना पड़ेगा आपको। अच्छा, कुछ टॉपिक्स अगर आपके रह गए होंगे तो आपको वेटेज देखनी है कि उन टॉपिक्स की वेटेज क्या है। जैसे SSC CGL 2018 का मैंने पहले भी दिखाया आपको, चैप्टर वाइज आप देखोगे यहाँ पे एल नंबर सिस्टम चैप्टर की बात करें, एलसीएम एचसीएफ सब चैप्टर्स को मिला दे तो लगभग दस क्वेश्चन आपके नंबर सिस्टम से पूछे गए थे दो हज़ार अठारह के अंदर। जो मैं आ, ये थोड़ी गलत शीट आ गई, just give me a moment.
एक सेकेंड, जैसे SSC CGL 2018 Tier-2 की वेटेज थी आपकी, ठीक है, चैप्टर वाइज वेटेज सिंप्लीफिकेशन के दो क्वेश्चन, नंबर सिस्टम के आठ क्वेश्चन, जिसमें मैक्सिमम क्वेश्चन डिविजिबिलिटी रूल्स के ऊपर थे, ठीक है, एलसीएम एचसीएफ के भी क्वेश्चन थे, लगभग दो दो क्वेश्चन एलसीएम एचसीएफ के हर एक शिफ्ट में थे, ठीक है, ज्योमेट्री के चौदह क्वेश्चन, ठीक है, अलजेब्रा के नौ क्वेश्चन, ट्रिग्नोमेट्री के दस क्वेश्चन, हाइट एंड डिस्टेंस का एक क्वेश्चन था, मेंसुरेशन के बारह क्वेश्चन थे लगभग, ठीक है, profit and loss, percentage, average, time and work, ratio and proportion, ठीक है, mixture alligation, time speed and distance, compound interest, simple interest, DI. DI की बात करें ज़्यादातर क्वेश्चन पाई चार्ट के थे आपके, टोटल सात क्वेश्चन थे पाई चार्ट के थे और हिस्टोग्राम के क्वेश्चन थे आपके एग्जाम जो एग्जाम में पूछे गए थे। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के दो क्वेश्चन, टीयर वन में नहीं आ रहा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, लेकिन मेंस में आएगा आपका, दो क्वेश्चन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के आएंगे तो ये चैप्टर भी करके जाना है, पार्टनरशिप के दो क्वेश्चन आएंगे। तो ये वेटेज आपके दिमाग में होनी चाहिए कि अगर आप कोई पर्टिकुलर चैप्टर छोड़ के जा रहे हो तो उसका फ़र्क कितना पड़ेगा। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों चैप्टर के मिला के सिर्फ चार क्वेश्चन है और ये दोनों चैप्टर बहुत बड़े चैप्टर्स हैं, मतलब अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो बहुत बड़ा है, तो अगर आपने नहीं करा तो आप बेसिक पढ़ के भी जा सकते हो, अगर अभी टाइम है तो आप पूरा करना चाहते हो तो पूरा कर भी सकते हो, लेकिन आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे कि किस चैप्टर की वेटेज लगभग कितनी चल रही है अभी एग्जाम्स में, वे चेंज भी हो सकती है, बट उस हिसाब से आप प्लानिंग अपनी कर सकते हो कि इतनी वेटेज है। बाकी एग्जाम में कुछ क्वेश्चन छूट भी जाते हैं, दो चार क्वेश्चन छूट गए तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं होती, क्योंकि वो टाइम आप कहीं ना कहीं दूसरे क्वेश्चन को करने में लगाओगे, ठीक है। सौ में से सौ क्वेश्चन तो सभी लोग नहीं कर पाते हैं, सौ में से पचानवे कर दोगे, नब्बे कर दोगे, वो भी एक अच्छा अटैम्प्ट माना जाता है। तो हुआ क्या, आपने पाँच क्वेश्चन अगर छोड़े तो उस पाँच क्वेश्चन में अगर आप एक क्वेश्चन में एक मिनट दे दे तो पाँच मिनट भी तो आपके पास एक्स्ट्रा बची, वो किसी और क्वेश्चन में काम आ जाएगी, ठीक है। तो ये टाइम का इशू रहता है। तो कभी भी एग्जाम देते टाइम आपको ये नहीं लगना कि दो तीन क्वेश्चन मुश्किल आ गए आप नहीं कर पाए तो उसकी वजह से कुछ फर्क पड़ेगा, नहीं पड़ रहा, क्योंकि उनका टाइम जो होगा वो आप दूसरे क्वेश्चन में डिवोट कर लोगे। तो कोई टॉपिक आपका छूट गया, अगर उस टॉपिक से कोई ईजी क्वेश्चन आया तो दुख जरूर होगा, लेकिन उस टॉपिक से कोई मुश्किल क्वेश्चन आया और आप नहीं कर पाए तो उसका दुख कभी नहीं होगा मेंस एग्जामिनेशन में, क्योंकि सौ क्वेश्चन है, सौ में से एक दो क्वेश्चन अगर ऐसे निकल गए कि टॉपिक नहीं पढ़ रखा था उसमें से मुश्किल क्वेश्चन आ गया, तो उस टाइम को आप दूसरे क्वेश्चन में डिवोट करके कर लोगे ना, तो दूसरा क्वेश्चन सही कर लोगे। ऐसे ही आप इंग्लिश की वेटेज देख सकते हो, चैप्टर वाइज वेटेज क्या थी इंग्लिश की, इस हिसाब से आप इंग्लिश की प्रिपरेशन अपनी ध्यान में रख के कर सकते हो। जैसे स्पेलिंग है, टीयर वन में भी अच्छे क्वेश्चन आते हैं स्पेलिंग के, लेकिन यहाँ पे टीयर टू में सिर्फ तीन ही क्वेश्चन है, तो बहुत ज़्यादा अगर आपका फोकस नहीं भी रहा तो काम चल जाएगा। एंटोनिम सिनोनिम तो वोकैबुलरी सेक्शन करोगे अपने आप अच्छी हो जाएगी, स्पेलिंग भी वोकैबुलरी सेक्शन के साथ हो जाती है आपकी अच्छी। तीन क्वेश्चन का मतलब तीन नंबर यहाँ पे, ठीक है। इडियम्स एंड फ्रेसेस की वेटेज अच्छी है, दस क्वेश्चन आते हैं और कम टाइम में कर भी सकते हो। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की वेटेज अच्छी है आपकी, ठीक है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, ठीक है। इन सब की वेटेज आपको यहाँ पे दिखती है, उस हिसाब से आप तैयारी अपनी कर सकते हो। टॉपिक वाइज वेटेज देख के किस सेक्शन की वेटेज कितनी है। अब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जैसे करने का एक प्लान होता है जो मैं हमेशा कहता हूँ कि आप पहले क्या करो, क्वेश्चंस को रीड करो सारे, पांच क्वेश्चन एक कॉम्प्रिहेंशन में, क्वेश्चन एक बार रीड कर लिया। SSC में जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है उसमें क्या होता है कि क्वेश्चन में आपको लॉजिक नहीं ढूंढना होता कि आपके ये नहीं पूछेंगे इस क्वेश्चन की समरी बता दो, थीम बता दो, बहुत ही कम चांसेस होते हैं, एक आधा आ गया तो बात अलग है, वरना आपसे डायरेक्टली जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट होगी ना, ये लाइन पढ़ोगे आपको वहीं पर आंसर मिल जाएगा उसका, ठीक है। ऐसा होता है एक तरह से हमें स्कैनिंग करनी होती है। तो जिनके इंग्लिश वीक होती है, जो पूरे पैराग्राफ को नहीं समझ पाते, स्पीड कम होती है, तो वो क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन रीड करो, क्वेश्चन में सर्च करो, स्कैनिंग करो पूरे पैराग्राफ के, जहाँ पे वर्ड मिले उसके साथ की लाइन पढ़ लो, वहीं पे आपको आंसर मिल जाएगा। ये बहुत होता है हमारे पास रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। और इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस मैं कभी रिकमेंड नहीं करता अगर आप इंग्लिश मीडियम के हो। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की मैंने तो आज तक प्रैक्टिस नहीं करी SSC के लिए। ऐसे ही पी क्यू आर एस है, पी क्यू आर एस में ऑप्शन की हेल्प से कर लेते हैं हम, ठीक है। दो तीन ऑप्शन तो वैसे एलिमिनेट हो जाते हैं, बाकी सेंटेंस अरेंजमेंट बहुत सारी चीज़ें हैं। पी क्यू आर एस मतलब अभी तो रिसेंटली इजी पूछ रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, बहुत मुश्किल आ गया तो प्रॉब्लम है कि सारे के चारों चारों सेंटेंस बड़े बड़े सेंटेंस दे दिए, उन्हें अरेंज करके लगाना तो वो मुश्किल होता है। कई बार तो क्या होता है आधा सेंटेंस दिया फिर उसके आगे कंटिन्यूएशन में ये सेंटेंस चल रहा है, उसके कंटिन्यूएशन में चल रहा है, तो वो वर्ब सब्जेक्ट वर्ब अरेंजमेंट से बड़ी जल्दी हो जाते हैं। ऑप्शन की हेल्प ले लेते हैं, उससे आइडिया लग जाता है, ठीक है। जो स्टार्ट होते हैं हमारे नाउन से स्टार्टिंग होगी या बहुत सारी चीज़ें इस तरह की जो आप देख सकते हो। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मेहनत आपको अभी करने की जरूरत नहीं है फिलहाल। और ये दोनों सेक्शन इंग्लिश में हमेशा लास्ट में ही अटैम्प्ट करना है, क्योंकि यही टाइम कंज्यूमिंग है। बाकी सारा सेक्शन जितने में आप कवर करोगे ना, ठीक है, उससे ज़्यादा टाइम आपका ये सेक्शन ले जाएगा। मतलब ये दोनों सेक्शन आपके चौबीस और तीस, ये चौवन नंबर के लिए आपको पूरा एक घंटा मिल जाएगा। एक घंटे में बाकी सारा कंप्लीट हो जाएगा पेपर, और ये चौवन मिनट के लिए आपके पास पूरा एक घंटा आराम से बचेगा, ठीक। तो ये सबसे लास्ट में ही अटैम्प्ट करते हैं। आजकल कॉम्प्रिहेंशन जम्बल आते हैं, ठीक है। कॉम्प्रिहेंशन का एक क्वेश्चन अभी आया पाँचवें नंबर पे, फिर दूसरा क्वेश्चन आ जाएगा दस नंबर पे, तो लास्ट में छोड़ोगे तो सारे एक साथ आपको दिख जाएंगे, वरना स्टार्टिंग से करके चलोगे तो बड़ी दिक्कत आएगी। तो इन दोनों को लास्ट में अटैम्प्ट करना। बाकी क्लोज टेस्ट है, देखो अब क्लोज टेस्ट आपको प्रैक्टिस से कभी इंप्रूव बहुत ज़्यादा नहीं होंगे। इसमें क्या है, क्लोज टेस्ट में आपकी सारी चीज़ें टेस्ट होती हैं, ग्रामर भी टेस्ट होगा, आपका वोकेबलरी भी टेस्ट की जा सकती है, ठीक है। तो ये क्या चीज़ें होती हैं क्लोज टेस्ट, ये पूरा सेंटेंस आपको पढ़ना, उसका मीनिंग समझना, फिर करना। तो ये चीज़ें होती हैं जब हम ये, जैसे मैंने वोकेबलरी अपनी अच्छी कर ली, ग्रामर अपनी अच्छी कर ली, उसके बाद ही हम क्लोज टेस्ट अटैम्प्ट करते हैं, ठीक है। फ्रेजल वर्ब्स भी दो चार देख ली, सिमिलर वर्ड्स देख लिए, वो सारी चीज़ें जब हम कर लेते हैं उसके बाद हम क्लोज टेस्ट पे जाते हैं, राइट। तो थोड़ा अटैम्प्ट करने का तरीका भी बताया मैंने कि क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस सबसे लास्ट में करो। अगर आप प्रैक्टिस भी करो, जब ये कंप्लीट हो गया, ये सारा कंप्लीट हो गया, फिर क्लोज टेस्ट पे आओ और उसके बाद आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन या पी क्यू आर एस है, ठीक। एग्जाम में क्लोज टेस्ट आओ तो साथ के साथ अटैम्प्ट कर दो, एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, टाइम का बड़ा इशू नहीं आता क्लोज टेस्ट में। वैसे बता रहा हूँ, अगर आप इंग्लिश सीख रहे हो तो उस टाइम पे क्लोज टेस्ट सबसे लास्ट में प्रैक्टिस करते हैं। मैंने आपको बताया मॉक टेस्ट डेली दें या ना दें, तो उसके पीछे मैंने आपको क्लियर कट रीजन बताया कि अपने टाइम को स्प्लिट करो। देखो मैथ्स के लिए आपको लगभग चार घंटे एक मॉक के लग सकते हैं और इंग्लिश के लिए आपके ढाई घंटे लग सकते हैं, तो आप देखो कितने मॉक दे सकते हो आप। तो डेली जरूरी नहीं है देना, ऑल्टरनेटिव डेज पे तीन दिन में एक बार, जैसे आपको ठीक लगे, वीकेंड्स पे जो आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हो मॉक देने के लिए, ठीक।
अब बात आती है कि मॉक टेस्ट दें तो कैसे दें, क्या टाइम रहेगा बेस्ट। तो मॉक टेस्ट आप मास्क लगा के दोगे पहली बात तो, क्योंकि एग्जाम आपको मास्क लगा के देना है, ठीक है। अलग अलग डायरेक्शन में बैठ के देना, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में कहीं भी आपको डायरेक्शन मिल जाती है। फ़ैन चला के देना, एक आधी बार बिना फ़ैन के भी देना, गर्मी में भी दे के देखना कि क्या हो रहा है मास्क में, गर्मी भी है अलग से है रूम के अंदर, ठीक है, मास्क भी आपने पहना हुआ है, उसमें क्या आपकी एफिशिएंसी बन रही है नहीं बन रही, हर तरह के एनवायरनमेंट के लिए आपको तैयार रहना है, ठीक है। आप क्या करोगे, जैसे क्वांट का मॉक का आपका जो एग्जाम का टाइम होता है दस से बारह होता है, तो जो स्लॉट रखो क्वांट के लिए वो जनरली यही रखो। इंग्लिश के लिए अगर मैं बात करूँ, इंग्लिश के मॉक टेस्ट का टाइम आपका तीन से पाँच था पिछली बार, तो, तो यही टाइम रखो, इंग्लिश का मॉक इसी टाइम में देने की कोशिश करो अगर दे रहे हो तो, जिससे कि एग्जाम में जब उस टाइम जाओगे आप तो आपका, आपको वैसा ही एटमॉस्फेयर मिले, आपको ऐसा ना लगे बर्डन हो गया चार घंटे एक साथ पेपर देना पड़ रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो अगर आप मॉक भी दे रहे हो ना डेली, तो आप ऐसा करो, जैसे एक दिन आपने मॉक नहीं दिया, दूसरे दिन दे रहे हो तो दोनों मॉक दे लो, अगर इंग्लिश और मैथ्स का दोनों को देना चाहते हो तो दोनों को मॉक दे लिया यहाँ पे और इसी टाइम पे दे लिया, तो एग्जाम से पहले चार पांच बार ये साइकिल आप रिपीट कर दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कुछ लोग होते हैं जो देर से सोते हैं, देर देर तक पढ़ते हैं, तीन तीन चार चार बजे तक पढ़ते हैं। अच्छा होगा क्या, आप रोज़ तीन चार बजे सोने की आदत है, एग्जाम वाले दिन भी आपको जल्दी नींद आएगी, हो सकता है उस दिन पाँच बजे नींद आए, दस बजे पेपर होगा तो आपका पेपर बिगड़ जाएगा उस टाइम पे। तो आप अगर मॉक इस टाइम पे देने की आदत डाल लोगे तो चाहे आप तीन बजे सो चार बजे सो, ठीक है, तो आपका दिमाग एक्टिव अपने आप हो जाएगा दस बजे के टाइम पे और तीन बजे के टाइम पे, ठीक है। तो ये साइकिल अगर आपकी एक बार बन गई तो है, अच्छी रहेगा आपके लिए। जैसे कुछ लोगों को एग्जाम से पहले नींद आती, मैं भी उन लोगों में से हूँ, ठीक है। मैंने जाग के सारे पेपर दिए हैं, तो बारह बारह घंटे, चौबीस चौबीस घंटे से पहले मैं सोया नहीं था एक मिनट के लिए भी जब एग्जाम दिए मैंने दो हज़ार सत्रह के अट्ठारह के। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है यहाँ पे कि हैबिट बनाओ कि अगर कुछ भी परिस्थिति आ जाए, अगर आप इस टाइम पे मॉक देने की आपको हैबिट है तो आप कर पाओगे। और अपना कॉन्फिडेंस हमेशा बनाए रखना, चाहे नींद आए ना आए, बस ये करना कि हाँ मैंने पढ़ रखा है, जहाँ चौबीस घंटे जाग लिया, अगर बाई चांस नींद नहीं आई तो भी हम कर लेंगे, राइट। कुछ फर्क तो पड़ेगा परफॉर्मेंस में, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि ब्लंडर करके आ जाओ, बिल्कुल वो चीज़ों से बच जाओगे, ठीक। तो कोशिश करो इस टाइम पे मॉक देने की हैबिट बनाओ। टीयर वन में तो फिर भी अलग अलग टाइम स्लॉट होता है, मेंस में ज़्यादा टाइम स्लॉट नहीं होता। Again mock versus previous year paper, importance हमेशा previous year पेपर की ज़्यादा रहेगी जो रिसेंटली SSC ने पूछे हैं। C P O 2019 tier one, C G L 2019 tier one, ठीक है। अगर हम बात करें CHSL 2018, CGL 2018 mains, ठीक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, ठीक है। सबके सॉल्यूशंस मैंने आपको चैप्टर वाइज करा रखे हैं, अगर आप सर्च करोगे मिल जाएंगे, कुछ अपने चैनल पे, कुछ unacademy पे, ठीक है, सारे सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे। वहाँ से अगर आपको कोई दिक्कत आती है किसी क्वेश्चन में तो वहाँ से रेफर कर सकते हो। चैप्टर वाइज सॉल्यूशन करा रखे हैं मैंने सबके, पीडीएफ Telegram पे डाली हुई है, तो वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो अगर आप उसकी प्रैक्टिस करना चाहो। तो इनकी इंपॉर्टेंस हमारे पास ज़्यादा हमेशा है मॉक टेस्ट से। लेकिन मॉक टेस्ट में भी क्या होता है, अगर एग्जाम रेलिवेंट बना रहे हैं तो सेम टाइप के पेपर्स मॉक टेस्ट में भी आएंगे, तो वहाँ से भी आपकी चीज़ें कवर होती रहेंगी। और मॉक टेस्ट में जैसे अभी टीसीएस मान लो कोई पर्टिकुलर टाइप नहीं पूछ रहा, मॉक टेस्ट में आपको उस तरह के टाइप्स ही मिल जाएंगे जो आने वाले टाइम एग्जाम के लिए आपके लिए सही रहेंगे, तो वो देख सकते हो आप।
रिवीजन मैंने बताया आपको किस तरीके से करनी है, ठीक है। आपने सेपरेट कॉपीज एक बनाई रखी होगी फॉर्मूला के लिए, तो वो बार बार रिवाइज करते रहो। एडवांस मैथ्स के फॉर्मूले बहुत होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में बहुत ज़्यादा फॉर्मूले होते हैं, आजकल तो वैल्यू बेस्ड पूछ रहे हैं, खाली वैल्यू पुटिंग से मैक्सिमम क्वेश्चन हो पा रहे हैं, लेकिन फॉर्मूले आपको फिर भी पता होने चाहिए सारे के सारे। कोई क्वेश्चन आया हायर ट्रिग्नोमेट्री का तो आप कर पाओ। और क्या नहीं करना मैंने बताया, कोई भी नई बुक नहीं उठानी, नो न्यू बुक, ठीक, ये सब काम नहीं करना आपको। जो टीचर ने नोट्स बनाए हैं नोट्स से प्रैक्टिस करनी है। रिवीजन मैथ्स की कैसे करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लो मैं अपने टाइम पे जो रिवीजन करता था, जैसे मेरे पास कॉपी है उसमें मैंने क्वेश्चन लिखे हुए हैं, तो रिवीजन के टाइम पे मैं उन्हीं क्वेश्चन को खुद सोल्व करता था, सोल्यूशन नहीं देखता था, खुद सोल्व करता था, आंसर चेक करता था, अगर सेम आ रहा है आगे बढ़ जाता था, कोई दिक्कत आ रही है तो दोबारा एक बार देखता था सोल्यूशन को। तो बस क्वेश्चन देखा, खुद सोल्व करने लग गए। आप कहीं इससे पढ़ रहे हो, आपके पास पीडीएफ्स अवेलेबल हैं उन टीचर्स की जिससे आपने पढ़ा है, ठीक है, तो उन पीडीएफ में अनसोल्व पीडीएफ्स होंगी, वहाँ से कर सकते हो, ठीक है। जैसे unacademy पे होता है कि आप विदाउट एनोटेशन और विद एनोटेशन दोनों तरह की पीडीएफ देख सकते हो, तो उसमें विदाउट एनोटेशन वाली पीडीएफ निकाल ली जिस भी मेंटर से आपने कर रखा है, पढ़ रखा है, और उन पीडीएफ को खुद सोल्व करके देख लिया। बैठ के कॉपी पेन लेके बैठ गए, रफ कॉपी, सारी पीडीएफ देख ली। किसी क्वेश्चन में दिक्कत आए तो साथ के साथ वीडियो सोल्यूशन या फिर विद एनोटेशन करोगे तो उसका सोल्यूशन भी साथ के साथ आपको वहीं पे दिख जाएगा, ठीक है। तो ये काम वहाँ से कर सकते हो। बाकी नॉर्मल आपके पास किसी और मेंटर की पीडीएफ है, वहाँ से भी ये चीज़ कर सकते हो आप पीडीएफ से क्वेश्चंस को, उन्हीं क्वेश्चंस को जो आप पहले कर चुके हो उन्हीं क्वेश्चंस को प्रैक्टिस। नई पीडीएफ सॉल्यूशन मत करना कि कोई नई पीडीएफ आई उसे सोल्व कर रहे हो, ठीक है, वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा, तो आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे कि पहले क्या करना है, पहले जो पढ़ रखे हैं ना, जो क्वेश्चन पहले सोल्व कर रखे हैं खुद, वही क्वेश्चन सोल्व करने हैं। तो यही था, मैंने आपको मुझे लग रहा है सारी चीज़ें बता दी, और मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ थोड़ी लंबी हो जाती है क्योंकि एक ही चीज़ के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं कि कुछ छुटे ना। बाकी कुछ unacademy पे फ्री मॉक्स भी हैं इंग्लिश के लिए, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप किसी भी competitive एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप अपनी पूरी तैयारी unacademy से कर सकते हो। सभी कैटेगरीज के लिए R B ten code applicable है, सो डेट जितने भी पेड कोर्सेज हैं आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। चाहे आप SSC Exams की तैयारी कर रहे हो, रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, या फिर यूपीएससी सीएससी की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम की तैयारी आप unacademy से करके R B ten code apply करके मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हो। SSC Exams की बात करें, इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मिल जाएंगे आपको, सौ से ज़्यादा एजुकेटर्स अवेलेबल हैं। सभी के सारे के सारे कोर्सेज, सारे के सारे रिकॉर्डेड वीडियोज, क्लास पीडीएफ्स, सब कुछ आपको एक ही प्लान के अंदर मिल जाता है। मॉक टेस्ट भी इसमें इंक्लूडेड हैं, प्री के, मेंस के, प्रीवियस ईयर सेट्स, ठीक है, क्विजेस, सब कुछ एक ही प्लान में आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप मुझे unacademy पे फॉलो कर सकते हो, जिससे कि बहुत सारी जो फ्री क्लासेस मेरी आती रहती हैं वो भी आप देख पाओ और उनकी पीडीएफ डाउनलोड कर पाओ। रेफरल कोड याद रखना है आर बी टेन। इस कोड को अप्लाई करते हैं unacademy पे जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा होगा वो आपको सभी प्लान्स पे मिल जाएगा। SSC Exams की बात करें, यहाँ पे आप छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने का प्लान लेके अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो। यहाँ पे अगर छः महीने की बात की जाए तो ये अड़तालीस सौ का है, बारह महीने का प्लान आपका छः हज़ार का पड़ेगा और चौबीस महीने का प्लान आपका बहत्तर सौ रुपये का पड़ेगा। जैसे ही आप R B ten code apply कर दोगे इंस्टेंटली आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और प्लान्स के रेट काफ़ी हद तक आपके कम हो जाएंगे, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे चौबीस महीने वाला अगर आप प्लान सेलेक्ट करते हो तो दो सौ सत्तर रुपये पर महीने के हिसाब से आपकी पूरी तैयारी यहाँ पे हो जाएगी।
Everything is included in these plans. जो रिकॉर्डेड बैचेस हैं वो भी आप देख सकते हो रिकॉर्डेड फॉर्म में। प्रोसीजर क्या है, आपको unacademy ऐप इंस्टॉल करनी है, उसके बाद आपको ओपन करने के बाद अपना ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद फ़ोन नंबर आप डालोगे, उसके बाद आपको ओटीपी मिल जाएगा। ओटीपी डालते ही आप लॉगिन कर लोगे। लॉगिन करने के बाद आपको गोल सेलेक्ट करना है, आप SSC Exams या जो भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो वो एग्जाम सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको क्लिक करना है प्लस पे, अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो। स्पेशल क्लासेस, फ्री क्लासेस देखना चाहते हो तो आप स्पेशल क्लासेस पे क्लिक करके जो भी एजुकेटर्स हैं उनकी स्पेशल क्लासेस भी आपको वहाँ पे दिख जाएगी। प्लस पे अगर आप क्लिक करते हो तो आपके पास गेट सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपको मेरा बैच भी रिकॉर्डेड फॉर्म में पूरा का पूरा मिल जाएगा। बाकी डेली लाइव क्लासेस भी होती हैं, वो सब भी आप अटेंड कर पाओगे। ठीक है, आप इस तरह की स्क्रीन दिखेगी, आप प्लान सेलेक्ट करना अपने हिसाब से, कोड अप्लाई करना R B ten, R B ten code apply करते हैं आपको डिस्काउंट मिल जाएगा SSC Exams में। Same code is applicable for banking exams, railway exam, UPSC, CSC examination, NEET, JEE, सभी एग्जाम्स के लिए इंक्लूडेड है। SSC Exams का अगर आप प्लान ले रहे हो तो SSC के जितने भी एग्जाम्स हैं, cgl, chsl, CPO, MTS, JEE, सभी एक ही प्लान के अंदर इंक्लूडेड है। आपको अलग से किसी भी एग्जाम के लिए पे नहीं करना। Even mock test are included in this. साथ ही साथ अगर इंग्लिश की बात करें तो रानी मैम यहाँ पे इंग्लिश का मॉक टेस्ट ले रही हैं। ठीक है, शेड्यूल आप देख सकते हो 10 अक्टूबर, 17 अक्टूबर, 24 अक्टूबर और 31 अक्टूबर। आपके एग्जाम से पहले 4 मॉक टेस्ट इंग्लिश के शेड्यूल किए गए हैं। टाइम है 8 बजे रात को और इसका एनालिसिस भी मैम के द्वारा कराया जाएगा 11 अक्टूबर, 18 अक्टूबर, 25 अक्टूबर और 1 नवंबर को। टाइमिंग रहेगा शाम को 5:30 बजे, उस टाइम पूरा एनालिसिस होगा। ठीक है, जो लोग इंग्लिश में वीक हैं वो डेफिनेटली एनालिसिस देख के अपनी तैयारी यहाँ पे अच्छे से कर सकते हैं। जो आपकी कमी होंगी आपको वहाँ पे एनालिसिस में पता चल जाएंगी और किस क्वेश्चन को किस तरह से अटैम्प्ट करना है वो भी आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है, अगर हम बात करें जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो यहाँ पे ही है। ठीक है, और बाकी आप जो कुछ सवाल पूछना चाहते हो मैम से वो भी पूछ सकते हो। अगेन जैसे मेरी लाइव क्लासेस चल रही है, मुझसे कोई भी सवाल आप पूछना चाहते हो तो सबके इंडिविजुअल क्वेश्चंस को भी हम सोल्व वहाँ पे कर पाते हैं। और बाकी जब भी मेरी क्लासेस होती हैं आप क्लास के एंड में आके कभी भी कुछ भी पूछ सकते हो। ठीक है, लास्ट में 5-10 मिनट में एक्स्ट्रा ही रुकता हूँ हमेशा आपके सवालों का जवाब देने के लिए। प्रोसीजर क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा। unacademy ऐप अगर आप इंस्टॉल कर चुके हो, ठीक है, उस लिंक पे जाओगे, एनरोल पे क्लिक करोगे। एनरोल पे क्लिक करने के बाद जैसे ही टेस्ट होगा, ठीक है, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वहाँ पे जाके आप लाइव टेस्ट दे पाओगे। So that's it guys, I hope आप अपनी पूरी तैयारी यहाँ पे बहुत अच्छे से करोगे और एक बार की में सिलेक्शन लेने की पूरी की पूरी कोशिश करोगे।